विधवा और तलाकशुदा महिलाओं के लिए बिहार सरकार एक ऐसी स्कीम लेके आई है जिससे इन मजबूर महिलाओं का भला हो जाएगा और इनके बच्चों के परवरिश के लिए इन्हें सोचना नहीं पड़ेगा। क्या है वो स्कीम, वो मैं आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कैसे इस स्कीम की वजह से उन मजबूर महिलाओं के बच्चों की जिंदगी बदल सकती है। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। इसमें कोई शक नहीं है कि Nitish Kumar की सरकार ने महिलाओं के उत्थान के लिए कई सारे काम किए और कई योजनाओं के माध्यम से उन्हें लाभ भी पहुंचाया, चाहे वो आंगनबाड़ी के माध्यम से बिहार की महिलाओं को रोजगार देकर स्वावलंबी बनाना हो या चाहे प्रोत्साहन राशि के माध्यम से लड़कियों को साइकिल, स्कूल ड्रेस और तमाम तरह की शिक्षा सामग्री उपलब्ध करवाना हो या फिर महिलाओं के आरक्षण के लिए नया विधेयक लाना हो। Nitish Kumar की सरकार में महिलाओं को लेकर कई योजनाओं को निकाला गया और महिलाओं के लिए कई काम भी किए गए। और इसी बीच नीतीश सरकार ने तलाकशुदा और विधवा महिलाओं को लेकर एक ऐसा स्कीम निकाला है जिसके तहत ऐसी महिला जिसका तलाक हो गया हो या उसके पति गुजर गए हो तो उनके अधिकतम दो बच्चों के परवरिश के लिए चार चार हजार रुपए की सहायता बिहार सरकार की तरफ से दी जाएगी, ताकि उन बच्चों का पालन पोषण हो सके और वो एक बेहतर जिंदगी जी सके। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिरकार इस योजना का लाभ कैसे उठा सकते हैं, तो आपको बता दूं कि वो बच्चे जिनके सर से पिता का हाथ उठ गया हो और उनकी उम्र 18 साल से कम हो, साथ ही उनकी मां यानी महिला जिनकी पति की मौत हो गई हो या वो अपने पति के साथ नहीं रहती हो और गरीबी के कारण अपने बच्चों को पालने में असमर्थ हो और साथ ही वो महिला बिहार की मूलभूत निवासी भी हो, तो वो इस योजना का लाभ उठा सकती हैं। समाज कल्याण विभाग ने इस योजना को शुरू किया है और इस योजना को शुरू करने का मकसद ही यही है कि अधिक से अधिक उन महिलाओं को मजबूती मिले जो आर्थिक रूप से असमर्थ हैं और अपने बच्चों को पालने के लिए कुछ ज्यादा नहीं कर पा रही हैं। इस योजना के लिए ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों तरीकों से इसका फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही इस आवेदन के साथ महिला को तलाकशुदा या विधवा होने का प्रमाण पत्र भी देना होगा। साथ ही अपने बच्चों के उम्र से संबंधित सर्टिफिकेट या दस्तावेज भी आपको आवेदन करते समय सौंपना होगा। बिहार समाज कल्याण मंत्री ने बताया कि योजना शुरू कर दी गई है और इस योजना के तहत सहायता राशि सीधे लाभार्थी के बैंक खाते में ट्रांसफर किया जाएगा। अब आप समझिए, वैसी महिला जिनके पति का साथ छूट गया हो, जिनके पति का साथ ना मिला हो, उनके पति का असमय निधन हो गया हो, उस महिला को इस समाज में जीने के लिए कितना मुशक्कत करना पड़ता है। और अगर वो महिला जिनके पास बच्चे भी हों तो उनके लिए मुश्किल जो है वो दोगुनी हो जाती है, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है और उनके बच्चों को बेहतर तो छोड़िए आधारभूत सुविधाओं के लिए भी सोचना पड़ता है। ऐसे में बिहार सरकार का ये पहल उन महिलाओं और उन बच्चों के लिए वरदान जैसा साबित होगा। बाकी देखना यह होगा कि ये योजना जमीनी स्तर पे कैसे काम करती है, जमीनी स्तर पे कितना उतरती है। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके और नीतीश सरकार के इस फैसले को लेके आप क्या सोचते हैं, आप कृपया कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचाइए। साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और उन महिलाओं तक पहुंचाइए जिन महिलाओं को इस योजना की सख्त जरूरत है। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।